हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Drawing STUDY पर। तो उम्मीद करता हूं आपका होली का त्यौहार बहुत ही अच्छा रहा होगा। तो आज हम अपने लेक्चर नंबर 6 में चैप्टर 2 में पढ़ेंगे Slab. वैसे जो मैंने टाइम आपको सिलेबस दिखाया था उसमें हमारा चैप्टर नंबर दूसरा था कॉलम। तो किसी आपको मैं कॉलम कराने से पहले Slab का जो चैप्टर है इसको कराऊंगा, क्योंकि Slab का चैप्टर पढ़ने के बाद आपको कॉलम बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो चलिए आज का पढ़ते हैं चैप्टर नंबर 2 Slab. Slab हमारी क्या होती है ये हम इस चैप्टर में जानेंगे, और इस चैप्टर से हमारा 20 नंबर का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए पढ़ते हैं Introduction of Slab, कि Slab का जो हमारा परिचय है, क्या होती है Slab. तो, तो Introduction of Slab, ये Slab हमारी क्या होती है आपको इसके बारे में बता दूं। ये सादे या आरसीसी कंक्रीट जो हमारी होती है, सादे या आरसीसी कंक्रीट से मिलकर एक ऐसी समतल सतह जो हमारी दीवारों और कॉलम पर टिकी होती है, ऐसी संरचना को हम Slab कहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपकी समझ में Slab आया होगा। आपको इसकी स्लाइड दिखाने की आवश्यकता तो मेरे ख्याल से नहीं होगी, क्योंकि आप सभी अपने आसपास और अपने छत आपने सभी ने देखी होगी कि Slab देखने में कैसी होती है। तो चलिए पढ़ते हैं इस चैप्टर को। हमने अभी तक जाना कि Introduction of Slab क्या था। अब हम इसमें पढ़ने वाले हैं कि टाइप्स ऑफ Slab. अब हम इसमें पढ़ेंगे types of Slab. Types of Slab, छतों के प्रकार। ठीक है, तो इस चैप्टर में हम आप इसलिए हमने जो आरसीसी की जो पिछले सेमेस्टर में हमने आरसीसी पढ़ी थी उसमें भी हमने दो टाइप की Slab पढ़ी थी, एक वन वे Slab, एक टू वे Slab. तो इस ड्राइंग में भी हम दो टाइप की Slab को पढ़ने वाले हैं, एक वन वे Slab और एक टू वे Slab, मतलब एकल देशिक Slab और द्विदेशिक Slab. ठीक है दोस्तों, तो हमारी पहले नंबर पर है वन वे Slab, एकल देशिक Slab, और दूसरे नंबर पर है हमारी टू वे Slab, द्विदेशिक Slab. तो जानते हैं ये वन वे Slab और टू वे Slab क्या क्या होती, कैसी कैसी होती है, क्या क्या इनमें अंतर होते हैं।
तो चलिए इसको एक डायग्राम के माध्यम से समझते हैं कि वन वे Slab क्या होती है। चलिए मैं बनाता हूँ एक डायग्राम वन वे Slab का। तो मैंने वन वे Slab का डायग्राम जो है ये बना दिया है। अब इनका हम अभी ये जो हमारी Slab है ये वन वे टाइप की है और हम इसको इस Slab को टॉप से देख रहे हैं और तब देख रहे हैं जब इसमें हमने सेटरिंग कर दिया हो और इसके बाद हम रेनफोर्समेंट डाल दिया हो। इसके बाद बस ढलाई करनी रह रही है, तब हम इसे इस छत को ऊपर से देख रहे हैं। तो हमें क्या है कि इसको वन वे Slab तब कहते हैं जब हमारा जो लॉन्गर वाला स्पान है ये शॉर्टर वाले स्पान से दो गुना ज़्यादा होता है, दो गुना ज़्यादा या इसके बराबर होता है, तब हम इसे वन वे Slab कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं लिख देता हूँ कि कौन सा इसमें लॉन्गर स्पान है, कौन सा शॉर्टर स्पान है। तो ये है इसका शॉर्टर स्पान, इसको हम एल एक्स भी बोलते हैं। और ये है हमारा यहाँ से यहाँ तक का लॉन्गर स्पान, इसको हम एल वाई भी बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें जो हमारा लॉन्गर स्पान होता है इसी के नीचे हमारी वॉल या कोई भी सपोर्ट होती है, इस तरीके से पड़ी हुई, एक यहाँ पर सपोर्ट है इसके नीचे, एक यहाँ पर सपोर्ट है। तो जो हम सपोर्ट के एकदम सपोर्ट के जो परपेंडिकुलर बार डालते हैं इस तरीके से, ये हमारी सपोर्ट है और इसके जब हम परपेंडिकुलर बार डालते हैं ऐसे, मतलब एक ये सपोर्ट है, दोनों सपोर्ट पर जब हम बार को टिकाते हैं इस तरीके से डालते हैं कि ये दोनों सपोर्ट पर टिक जाए, तो उस बार को हम बोलते हैं मेन बार। ठीक है, अब जो हमारी सपोर्ट के पैरेलल बार डरती है उसको हम बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन बार। इसमें दो तरीके की बार होती हैं, चलिए मैं नाम लिख देता हूँ। जो हमारी ये वाली बार पड़ी है इस तरीके से, जो हमारी दोनों सपोर्ट पर टिकी है, ये होती है हमारी मेन बार, मुख्य छड़। ठीक है दोस्तों, जो हमारी ये इस, इस सपोर्ट के पैरेलल बार डली है ये वाली, ये होती है हमारी डिस्ट्रीब्यूशन बार।
वितरण छड़। तो उम्मीद करता हूँ आपके समझ में आया होगा, लेकिन अभी भी यदि समझ में नहीं आया है तो मैं वन वे Slab की जो स्लाइड शो कर रहा हूँ, वन वे Slab की स्लाइड शो कर रहा हूँ, इससे आप इसे अच्छी तरीके से समझ देख कर पा समझ पा रहे होंगे कि इसमें नीचे की साइड दो सपोर्ट हैं, सपोर्ट वन, सपोर्ट टू, और इसके ऊपर हमारी Slab है। Slab जो हमें वाइट वाइट दिख रहा है फोम के टाइप, ये हमारा फोम वर्क है। इसके ऊपर हमने बार्स को डाला है, जो हमारी पूरी की पूरी लंबाई में बार डली हुई है, ये हमारी डिस्ट्रीब्यूशन बार है। और जो हमारी ये शॉर्टर स्पान पर बार टिकी हैं, मतलब जिन्हें अभी पूरा नहीं किया गया है काउंटिंग में, तो वो हमारी मेन बार है। तो उम्मीद करता हूँ आपकी समझ में वन वे Slab का जो टॉपिक है ये अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। अब हम देखते हैं कि two way slab, two way slab को समझते हैं। टू वे Slab को समझने से पहले मैं इसका फॉर्मूला भी आपको साथ-साथ बता देता हूँ कि जो हमारा वन वे Slab की पहचान करने का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है। चलिए मैं लिख देता हूँ। ये होता है इसकी पहचान करने का फॉर्मूला। जब भी हमें क्वेश्चन में दिया होगा कि हमें ये क्वेश्चन करना है जिसका एक स्पान इतना है और दूसरा स्पान इतना है, मतलब इसका साइज दिया होगा, जैसे हमारी सिक्स बाई फोर की कोई सिक्स बाई फोर साइज की कोई Slab है या सिक्स बाई थ्री साइज की कोई Slab है, तो हमें पहचानना होगा कि ये वन वे Slab है या टू वे Slab है। ज़्यादातर क्वेश्चन में दे के रखता है कि one way slab, one way slab का हमें डायग्राम बनाना है या टू वे Slab का डायग्राम बनाना है। यदि क्वेश्चन में नहीं दिया हो कि हमारी कौन सी Slab है, तो हमें करना क्या है, उसमें से जो छोटे वाली डायमेंशन होगी वो होगी हमारी नीचे एल एक्स शॉर्टर स्पान मानेंगे, जो हमारी बड़े वाली डायमेंशन होगी उसको हम लॉन्गर स्पान मानेंगे, जो होता है हमारा एल वाई। तो हमें उस L Y upon L X को निकाल कर दिखाना है, देखना है कि हमारा जो इसका अनुपात आता है ये दो से ज़्यादा हो तो हमारा जो Slab होगा ये वन वे Slab होगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए बनाते हैं टू वे Slab का डायग्राम। इसको भी डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। ये मैंने इसका डायग्राम बना दिया है, ये है टू वे Slab. इसमें हमारा जो वन वे Slab के सेम ही है, जो अंतर है मैं आपको बताता हूँ।
इसमें हम कर गए कि क्या कि ये जो ऐसी हमारी Slab का टॉप व्यू है, तो इसमें जो हमारी कोई भी डिस्ट्रीब्यूशन बार नहीं होती। इस तरीके से देख लीजिएगा, ये हमारी मेन बार होती है। इस तरीके से देख लीजिएगा, ये हमारी मेन बार होती है। केवल नाम चेंज हो जाता है इनका कि ये हमारी मेन बार जो है ये शॉर्टर स्पान में डली है और ये वाली जो मेन बार है ये हमारी लॉन्गर स्पान में डली है। केवल इतना अंतर है, इसमें कोई डिस्ट्रीब्यूशन बार नहीं होती। जिस प्रकार से आपने पिछले लेक्चर्स में देखा है कि सिंगली रेनफोर्स्ड बीम और डबली रेनफोर्स्ड बीम में अंतर केवल इतना है कि सिंगली रेनफोर्स्ड बीम में एंकर बार होती है और डबली रेनफोर्स्ड बीम में एंकर बार नहीं होती, उसमें दोनों ही मेन बार होती है। तो उसमें मेन बार कंप्रेशन और टेंशन में होती है। इसी तरीके से इसमें भी मेन बार को दो नाम दिए गए हैं कि मेन बार शॉर्टर स्पान और मेन बार लॉन्गर स्पान। चलिए मैं लिख देता हूँ। ये है हमारी शॉर्टर स्पान, इसको बोलेंगे एल एक्स, और ये है हमारी लॉन्गर स्पान, इसको बोलेंगे एल वाई। ठीक है दोस्तों, तो ये वाली जो हमारी बार है, मतलब शॉर्टर स्पान के अलोंग जो बार डली है, इसको बोलेंगे हम main bar in shorter span. ये है main bar in shorter span. ठीक है दोस्तों, और ये वाली जो हमारी लॉन्गर स्पान के अलोंग जो हमारी बार डली है, ये वाली वर्टिकल जो आपको दिखाई दे रही है, ये होती है हमारी main bar in longer span. ये होती है हमारी main bar in longer span. ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा टू वे Slab का और वन वे Slab का इंट्रोडक्शन। इसमें आपको इसका फॉर्मूला भी बता देता हूँ, जिस तरीके से मैंने वन वे Slab का फॉर्मूला दिखाया है। तो चलिए इसका टू वे Slab का भी फॉर्मूला इसकी चेक करने के लिए जो हम फॉर्मूला यूज करते हैं उसको लिख देता हूँ मैं कि कैसे टू वे Slab की पहचान करते हैं। ये है इसका formula L Y upon L X जो हमारा होता है ये दो से कम होता है। मतलब ये फिक्स नहीं है कि ये एल वाई एल वाई और एल एक्स के बराबर हो, बस अंतर इतना है कि जो हमारा L Y upon L X का जो अनुपात है ये हमारा दो से कम आता है। इस, इस, इस कंडीशन में हम टू वे Slab का यूज करते हैं। अब ये था इसका इस चैप्टर का आज का इंट्रोडक्शन, जिसमें हमने पढ़ा कि चैप्टर ये था हमारा चैप्टर Slab. इसमें हमने पढ़ा कि Introduction of Slab, Slab का इंट्रोडक्शन पढ़ लिया। इसके बाद हमने देखा कि टाइप्स ऑफ Slab, कितने प्रकार की हमारी Slab होती है। पहली Slab थी हमारी वन वे Slab, और जिसको हम हिंदी में एकल देशिक छत बोलते हैं।
दूसरी Slab थी हमारी टू वे Slab, देसिक Slab, द्विदेशिक Slab. तो इन दोनों Slab में जो अंतर है वो केवल इतना है कि वन वे Slab में हम डिस्ट्रीब्यूशन बार का यूज करते हैं और टू वे Slab में हम दोनों ही में, दोनों दिशाओं में मेन बार का यूज करते हैं। Main bar in shorter span, main bar in longer span. ठीक है दोस्तों, हमारी डिस्ट्रीब्यूशन बार जो होती है ये केवल इस जो हमारा छत पर लोड आता है इसको डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, मेन बार पर डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए डाली जाती हैं। ठीक है दोस्तों, और डिस्ट्रीब्यूशन बार का जो डाया होता है मेन बार की अपेक्षा कम होता है। ठीक है, तो ये था हमारा आज के इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन। उम्मीद करता हूँ आपके समझ में आया होगा। और ये जो दो फॉर्मूले हैं इसके, ये भी आपकी समझ में आए होंगे। इनसे हम चेक करते हैं कि कौन कि ये Slab वन वे है या टू वे Slab है। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में, उसमें हम करेंगे वन वे Slab का पहला क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, यदि आपको यह लेक्चर अच्छी तरीके से समझ में आ गया है तो आप इस चै-, इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस चैनल का लाभ उठा सकें और अपना कोर्स Structural Drawing का कोर्स पूरा कर सकें। तो उम्मीद करता हूँ आप इसका साथ के साथ नोट्स तैयार कर रहे होंगे। यदि आपने नोट्स तैयार नहीं किया है तो आप Telegram चैनल पर जाकर अपने नोट्स तैयार कर लीजिए, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड करके। इस, इस लेक्चर का भी मैं पीडीएफ Telegram चैनल पर डाल दूँगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लीजिए। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।